भारत की आठ सबसे डरावनी जगह जहाँ जाने से हर कोई कांपता है। नंबर एक, भानगढ़ किला। भानगढ़ के किले को लेकर लोगों की कई अलग अलग मान्यताएँ हैं। कहा जाता है कि पुराने समय में यहाँ एक जादूगर था जिसने इस किले को श्राप दिया था, जिसकी वजह से यह किला खंडहर बन गया और अब यहाँ लोगों को कई अलग चीजें महसूस होती हैं। इसी वजह से शाम होने के बाद यहाँ कोई नहीं जाता। नंबर दो, कुलधरा गाँव जैसलमेर से 18 किलोमीटर दूर स्थित कुलधारा गाँव में कभी 600 से ज्यादा परिवार रहते थे, लेकिन पिछले 200 सालों से उजड़ा हुआ है। साल बारह में पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा इस गाँव को स्थापित किया गया था। साल 825 में एक रात कुलधारा के सभी लोग अंधेरे में गायब हो गए। तब से इस गाँव में कोई नहीं रहता। नंबर तीन, मुकेश मिल्स मुंबई में 11 एकड़ में फैले मुकेश मिल्स में दिन के उजाले में भी लोग जाने से डरते हैं। 1980 में अचानक आग लग जाने की वजह से कई लोगों की जानें चली गई थी। उस वक्त आग पर काबू पा लिया गया, लेकिन कुछ साल बाद फिर से मिल्स में आग लग गई और इस बार भी कई लोगों को जान गंवानी पड़ी। तब से यह जगह डरावनी बन गई। नंबर चार, नेशनल लाइब्रेरी, कोलकाता। दुर्लभ किताबों के लिए मशहूर कोलकाता की नेशनल लाइब्रेरी अपने डरावने किस्सों के लिए भी काफी मशहूर है। यहाँ लाखों की संख्या में किताबें और पुराने दस्तावेज रखे हुए हैं। यहाँ आने वाले लोगों ने अजीब आवाजें और अदृश्य शक्ति मौजूद होने का दावा किया है। नंबर पांच, शनिवार वाड़ा किला, पुणे। पूर्णिमा की रात को यहाँ अलौकिक गतिविधि होने का दावा किया जाता है। कहा जाता है कि एक राजकुमार की यहाँ निर्दयतापूर्वक हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद उसकी आत्मा यहाँ भटकती है। कहा जाता है कि यहाँ रात के समय चीखने की आवाजें भी सुनाई देती हैं। नंबर छह, जतिंगा गाँव, असम। 2500 आबादी वाला यह गाँव पंछियों की खुदकुशी के लिए जाना जाता है। अक्टूबर और नवंबर के अंधेरी रातों में यहाँ मामले सामने आते हैं। पक्षियों की मौत के पीछे लोग भूतों और कई अलौकिक ताकतों को मानते हैं। हालाँकि विज्ञान का कहना है कि बारिश में पक्षी गीले हो जाते हैं और तेज हवा से उड़ने में दिक्कत होती है और वे अपना संतुलन खो देते हैं। नंबर सात, जमाली कमली मस्जिद, दिल्ली। कुतुब मीनार के पास मौजूद जमाली कमली मस्जिद अपनी भूतिया कहानियों की वजह से काफी चर्चा में रहती है। लोगों का कहना है कि जमाली कमली में जिन्न रहते हैं। यहाँ होने वाली घटनाओं के कारण लोग इस जगह पर जाने से बहुत डरते हैं। नंबर आठ, जीपी ब्लॉक, मेरठ। लोग इस बंगले से लाल साड़ी पहने औरत को निकले हुए देखने का दावा भी करते हैं। साथ ही लोगों का कहना है कि उन्होंने बंगले में चार पुरुषों को एक मोमबत्ती की रोशनी में बैठा देखा है। बंगले से जुड़ी और कई कहानियों की वजह से लोग यहाँ जाने से डरते हैं।